किसने क्वेश्चन पूछा है कि आपने MBA के अंदर बेस्ट स्किल्स क्या सीखे थे? मैं जेन्युइनली बताऊं, हमारे टीचर्स ने हमको बहुत कुछ सिखाया और मैंने भी बहुत कुछ सीखा, पर वो चीज़ मुझे आज के टाइम पे लगता है कि इंटरनेट से सीखी जा सकती है। What is marketing, marketing कैसे काम करती है, वो सब कुछ आपका खुल जाता है। पर जो मेरे को चेंज करके गई है वो चीज़ करके गई है प्रेजेंटेशन स्किल्स। हमारे कॉलेज के अंदर हमको ऑलमोस्ट वीकली दो प्रेजेंटेशन देनी होती थी ऑलमोस्ट। तो आपको लोगों के आगे आके प्रेजेंट करना होता था अपना आइडिया, आप खुल जाते थे, आपको रिसर्च करनी आ जाती थी, आपको सब कुछ आ जाता था। तो मुझे तो मज़ा उस चीज़ के अंदर आया, जेन्युइनली बता रहा हूँ। और आ, मैं आज जो ये आ, खुल पाया हूँ पूरा पूरा, उसका एक बहुत बड़ा रोल है उस चीज़ के अंदर, क्योंकि मुझे अपने आप के अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ना शुरू हो गया। वहाँ पे आप कम्पीट कर रहे हो सारे बच्चों के साथ में, तो आपको पता लगता है कि आप कितना अच्छे बेहतर तरीके से चीज़ों को एक्सप्लेन कर पाते हो, लेवल बढ़ता है, सीधी सी बात, तभी मज़ा आता है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ जो कि मैंने सीखी वो है ह्यूमन माइंडसेट, मतलब लोगों की सोच। देखिए सिंपल सी बात, आ, मैं नॉर्मली दोस्ती यार वाला बंदा हूँ, एक्सट्रोवर्ट वाला बंदा था। तो जब मैं ट्वेल्थ से पास आउट होकर निकला तो मेरे को दुनियादारी की समझ नहीं थी, घर के अंदर ही रहा और कुछ किया नहीं। इंजीनियरिंग करने गया तो वहाँ जाके मेरे को पता लगा भाई लोग ऐसे भी होते हैं, मतलब मुझे लगता था पूरी दुनिया पॉजिटिव है, सब कुछ वही चलता है। तो वहाँ जाके इंजीनियरिंग करने के टाइम पे पता लगा कुछ लोग मतलबी भी होते हैं, अपना काम वाम निकालने के लिए भी करते हैं, पर हम फिर भी भोले रह गए, क्योंकि उस टाइम पे मेरे पास इन सारी चीज़ों का टाइम नहीं था, मैं अपनी बाकी चीज़ों के अंदर मस्त था। पर जब MBA के अंदर गया ना, तो MBA के अंदर मेरे पास टाइम था इन चीज़ों को भी समझने का, क्योंकि ये इंटरपर्सनल स्किल्स का पार्ट है और मुझे पता लगा कि ये चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चेंज आया ना मेरे अंदर, वो ये आया, ह्यूमन माइंडसेट समझ पाया, लोग क्या सोचते हैं, किस लिए सोचते हैं, लोग ये थॉट्स को मैनिपुलेट कैसे किया जा सकता है। सेल सीरीज देखना, ये थॉट मैनिपुलेशन समझ में आएगा कि कैसे किया जा सकता है, पर बहुत बढ़िया चीज़ होती है।